एक राइटर ने एक लड़की के बारे में लिखा और लड़की डारेक्ली उसके सामने आ जाती है वो उसे जो चाहता वो करवा सकता था उसके लाइप पूरी तरीके से मैनिपुलेट करने की ताकत उसमें थी तो अब आगे क्या होगा है हम आज के हमारे मूवी रूबी स्पा के ने बुचा तो मुझे इस तरीके से क्यों देख रहे हो अचानक से सपना तूट गया केविन अपने सबने में रूबी को देख रहा था केविन एक्चॉल में एक व्राइटर है जब वो हैस्कुल में था तो उसने एक बुक लिखा था और उसके बात से हो हमेशा से स्ट् ब्रेदर ने उसे कहा कि तुम्हें डेट पर जाना चाहिए वैसे भी तुम्हारी बुक पढ़कर बहुत सारी लड़के तुम्हारी दीवानी है केविन को लगता है कि बुक पढ़ने के बाद सब लोग के उसकी अलग फैंटसी है वो एक्चॉल में बहुत ही अलग है तो इ केविन किसी से भी जादा मिलता ने इसके बारे में डॉक्टर से बात कर रहे थे डॉक्टर ने कहा कि तुमने अपना डॉक लिया था इसके पीजे भी यही रिजन था तुम उसे पार्ग में खुमाने के लिए लेकर जाओगे और लोग तुमसे बात करेंगे केविन कहता है कि मेरे डॉक को किसी से भी बात करना अच्छा नहीं लगता तो इस वज़े सो किसी से भी जादा मिलता ने डॉक्टर को केविन की सेल्फ एस्टिम बहुत ही कम लग दिया तो उन्हों ने उसे एक असाइन्मेंट दिया का तुम्हारे डॉक को वो जैसा है वैसा अगर कोई उस पर भोथी कुस्टा है वो पास साल से 7 थे पर अब इस प्रेकप को भी बहुत सारा टाइम घुजर चुका है नेशन में हम केविन को एक meetup पर देखते है जिसके बारे मैं उसे ज़्यादा कुछ पता नहीं था वहाँपर उसे बोहत सारे fans मिले केविन के सारे friends उसके सारे fans इन सबको लगता है कि वो एक genius है केविन कभी भी अपने आपको genius समझता ने क्योंकि उसने सेकंड बुक नहीं लिखे ये बात हमेशा उसे खाये जाती है पार्टी में केविन को फिर से एक लड़की मिली जो जबरदस्ती अपना नमबर उसे दे देती है पार्टी में केविन के साथ एक सिनियर राइटर ने भी पात किये उसने का कि अगर तुमने सिर्फ एक ही बुख लिखी तो तुमें कोई भी याद नहीं रखेगा थोड़े सालों में सब लोग तुमें भूल जाएंगे इसे ओ और भी जादा टेंशन में आ जाता है वो जब घर पर आया तो उसके डॉग ने उसका बेट गंदा कर दिया था उसे नीजे ही सोना पड़ता है आज रात रुबी फिर से उसके सपने में आये पर इस बार उसे उस सही तरीकी से देख सकता था उसे उस बहुत ही ब्यूटिफुल लगी सपने में केविन पार्क में था केविन के डॉग को देख कर रुबी उससे बात करने लग गई थी वो केविन से कहती है तुम्हारा डॉग लड़कियों की तरह ही पैशाप करता है यह बात केविन को बहुत ही अजीब लगी वो फिर केविन के डॉक को पेंट करने लग गई थी उसने उसका नाम पूछा केविन कहता है कि इसका नाम स्कॉट है केविन का फेवरेट रैटर स्कॉट था तो इस वज़े से उसी का नाम उसने उसे तिया हुआ है रूबी कहती कि ये बात तो डिस्रिस्पेक्टफुल है तुम शायद खुद को उस राइटर से जादा टैलेंटर समझते हो रूबी का इस तरीके से डारेक्ट लिए उसे कंफरंट करना ये केविन को बहुत ही अच्छा लगता है वो जाते जाते कहें कर जाती है कि तुम्हारा डॉक बहुत ही अच्छा है वो जैसा है उसे अच्छा लगता है इसी के बारे में डॉक्टर ने केविन को लिखने के लिए कहा था वो फिर रूबी के बारे में लिखने लग जाता है उसके बुक की में गैरेक्टर बन चुकी थ इसके बारे में वो डॉक्टर से बात करता है कहता है कि मैं हमेशा उसी के बारे में लिखना चाहता हूँ जब मैं लिखता हूँ दोसके साथ टाइम स्पेंट करता हूँ मुझे सब बहुत ही अच्छा लग रहा है डॉक्टर ने बुचा कि मुझे रूबी के बारे में और कु हुणना चाहती थी इसके बाद केविन जब घर पर आया तो ब्रदर और उसकी वाइफ आई हुई थी केविन को घर में लड़कियों की कुछ कपड़े मिलते हैं उसके ब्रदर को भी अंडर गार्मेंट्स मिलें केविन को लगता है कि शाहे डॉग ने नेबर के कपड़े चुरा कर ला है रात में केविन ने ब्रदर को अपनी बुग दीखाई ब्रदर ने कहा कि तुमने रूबी के बारे में जो भी लिखा है इस तरीके के रियल लड़किया नहीं होती है लड़किया बहुत ही complicated होती है तुमने एक लड़की के बारे में तो लिखा है पर ये एक person नहीं है तुमने सिर्फ एक character लिखा है पर रियल लड़किया बहुत ही लग होती है उसने केविन को आडवाइज दी कि तुम्हें जो पता है इसे के बारे में तुम लिखो केविन को ये बात अच्छे नहीं लगती और रात में रूबी के साथ एक डेट पर गया है इमेजिन करकर एक बहुत ये अच्छा सा सीन लिखता है इस डेट पर अपने प्र हमेशा हमेशा प्यार करूंगी अगली सुबा जब केविन उठा तो एक काम के लिए उसे बहुत ही लेट हो चुका था पर जब वो नीचे आया तो रूबी उसका वेट कर रही थी उसने रूबी के कैरेक्टर को पेपर पर क्रियेट किया था पर वो अब एक्च्छल में क्र हो चुकी थी केविन को लगता है कि है उसे एक बड़ी मेंटल प्रॉलम आ चुक गया अगर किसी को पता चला कि रूबी को देख रहा है तो उसे मेंटल हस्पिटल में डाल देंगे तो इस वज़े से बहुत ही जादा डर गया केविन ने ब्रदर को कॉल करकर सारी चीज़े बताए वो ज़रा बीजी था तो डॉक्टर से मिलने के लिए उसे कहता है उसे रखता है कि बहुत जाकर किसी से उसे बात करने चाहिए तो लड़की को उसने कॉल कर दिया और दोनों डेट पर आते है रूबी उसके पीचे पीचे ही थी उसकी गाड़ी में भी उसके साथ आ रही थी इस बात से कंफर्म हो जाता है कि रूबी एक्च्वल में एक्जिस्ट करती है रूबी उससे मेहा से जाने लगी तो केविन भी उसके पीची बीचा आया रूबी कहती कि मेरे होते हुए तुम इस तरीके से किसी और लड़की के साथ डेट पर कैसे जा सकते हो केवि पर पर चलो हम दोनों देखते हैं कि एक्च्वल में क्या है घर आकर ब्रदर ने रूबी को देखा तो बहुत ज़्यादा सप्राइस्ट हो चुका था ब्रदर केविन को अकेले में लेकर जाकर उसे बात करता है कहता है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ तो गड़बड है यह प खुद राइट करकर उसे इनवेंट किया है तो तुम अपनी स्क्रिप्ट में रूबी में भी चेंजस आजाएंगे केविन कहता है कि शायद ऐसा हो सकता है तो दोनों चेक करने के लिए उपर गया कि रूबी फ्रेंच में बात कर सकती है नीचे आने पर रूबी से बात करत नमत ब्रदर ने कहा कि तुम उससे कुछ भी करवा सकते हो मैं और मेरी वाइब जब पहले मिले थे तो इक दुसरे की सारी बात मानते थे पर अब वो कुछ भी बात नहीं मानती पर रूबी हमेशा तुमारी सारी बाते मानेगी एक दिन केविन जब रूबी के साथ था तो के साथ ही रह रही थी पर उसने आज रात कहा कि शायद मुझे अपने घर पर जाना चाहिए तुम फिर कुछ अच्छी नहीं लगती है पर उसकी मदर बहुत खुश थी सब मिलकर एंज़ाय कर रहे थे पर केविन को इतना ज्यादा अच्छा नहीं लगता वह अपने बुक पर ही कॉंसें करता है रात में केविन का ब्रदर बहुत ही ज्यादा ट्रंक हो गया वह रूबी के बारे में बता रेशन नहीं था तो इस वज़े से उसे सैड लगने लग गया केविन हमेशा रूबी के साथ ही रहता था तो उसके कोई भी फ्रेंड्स नहीं थे इस बात से वह जरा अफसेट होके वो गयती कि एक रात में मेरे अपार्मेंट में बिताया करूंगी और वो एक आर्ट क्लास में भी जाने वाली है केविन कोई बात अच्छी नहीं लगती है पर इसके लिए मान जाता है रूबी ने अपना आर्ट क्लास लगया वहाँ पर उसकी कुछ फ्रेंड्स बने तो उसे अच्छा लगने लग गया था एक रात वो अपने फ्रेंड्स के साथ डिंस के ले गए और रात में घर पर नहीं आने वाली थी केविन उसे बहुत ही मिस करता है केविन ने अपने आपसे प्रामिस किया था कि रूबी को कभी भी चेंज नहीं करेगा पर आज रात वो फिर से लिखता है इसमें उसने लिखा कि रूबी पार्टी पर गई थी पर उसे बहुत ही अ एक दिन ये दोनों ज़रा बाहर गए केविन को कॉल आता है तो रूबी का हाथ छोड़ कर वो आगे चला गया रूबी वही पर खड़ी होके वो रोने लगके केविन उसे इस तरीके से कैसे छोड़ सकता है केविन ने उसे मनाने की कोशिश की पर वो बहुत जादा अपसेट थी केविन फिर फिर से व्राइट करता है कहता है कि रूबी मेरे साथ बहुत खुश है जब वो वापस है तो रूबी एक्चॉल में बहुत खुश थी वो उसे कुछ भी कहता तो इस बात सो एक्साइड़ हो और फिर से वो वापस आके पर मुझे हमेशा डर लगा रहता है कि क्या वो हमेशा के लिए मुझे छोड़ कर चली जाए कि एटलिस्ट केविन रूबी को हमेशा उसके साथ रख सकता है ये सब सुनने के बाद भी केविन रूबी को फिर से नॉर्मल करने की कोशिश करता है उसने लिखा कि रूबी पहले जिस तरीके से थी वैसे ही फिर से हो जाए अगली सुबा जब वो रूबी के पास आया तो फिर से अफसेट हो गई थी उसे लग रहा आता कि इन दोनों में कुछ प्रॉलम चल रहे है वो कभी भी किसे से मिलते नहीं थे रूबी का अपने फ्रेंड्स के साथ होना केविन को अच्छा नहीं लगता था इस वज़े से वो बहुत ही अफसेट हो गई थी रूबी ने कहा कि तुमने मेरी एक आइड़ा क्रियेट किया है अगर मैं तुम्हारी मर्जी के खिलाव जाओ तो तुम्हें अच्छा नहीं लगता रूबी उसे कितने भी बात करने की कोशिश करे ये केविन तक पोच्चता ही नहीं केविन ने आज ये सब समझ लिया यदा है कि चलो हम एक पार्टी पे चलते पार्टी में दोनों अलग-अलग लोगों से बात करने लग गए ले एक्स गर्डफरिंड लैला से मिलता है उस पर अब भी बहुत ज़ादा गुस्सा था बातों बातों में इन दोनों में जगड़ा चालो जाता है लैला ने केविन से का तुम कभी भी अपनी दिल की बात मुझसे कहा नहीं करते थे तुम जब मेरे साथ रिलिशन्शिप में थे फिर भी तुम जैसे अकेले हो इसी तरीके से बिहेव करते थे तुम्हारे मन में मेरी एक इमेज थी उस इमेज से अगर मैं तूर चाओ तुम्हें अच्छा नहीं लगता था ये वही बात है जो रूबी ने अभी अभी केविन से की थी एक्च्छल में केविन का एक बहुत ही बड़ा इशू था मुवी के फर्स में उसके ब्रेदर ने भी उसे यही बात की थी उसने का था रूबी का कैरेक्टर उसने जो लिखा है इस तरीके के कोई भी लड़की नहीं होती है एक परसन में बहुत सारे अलग-अलग डाइमेंशन्स होते है केविन जिस तरीके से अपनी गर्फरेंड को चाहता है उस तरीके से सब कुछ चीज़े नहीं हो सकती है टाइम के साथ लोग चेंज होते रहते है पर केविन इस बात को मानने के लिए रेडी नहीं था अपने इस गर्फरेंड लायला के साथ यही पर उसकी बात खतम हो जाती है यहाँ से जाने के लिए रूबी को ढूडने लग गया पार्टी में रूबी केविन के एक ओथर फ्रेंड से मिली थी यह वही ओथर है जो केविन को हमेशा नीचा दिखाते रहता है उसे बहुत ही जादा हेट करता है जब उस ओथर से रूबी मिली तो उन्हेंने कुछ बात कि रूबी को उसका स्विंग पूल बहुत ही अच्छा लगा था तो आतर ने का तुम भी यहाँ पर आ जाओ रूबी स्विंग पूल में जा रही थी तो केविन यह देख लेता है और इस बात से वो बहुत ही ज़्यादा कुस्सा हो गया वो इससे उसे घर पर लेकर आया इस बात के वज़े से इन दोनों में बहुत बड़ा जगड़ा हो गया केविन कहता है कि मुझे तुमारा इस तरीके से किसी से भी बात करना अच्छा नहीं लगता तुम हमेशा मुझे कंट्रोल करते रहते हो अब यहाँ से वो जाने वाली थी केविन का इगो हर्ट हो गया वो कहता है मैं जो भी जाओ वो मैं तुमसे करवा सकता हो वो उपर जाता है और रूबी के बारे में लिखने लग गया वो रूबी से कहता है कि मैंने तुम्हें क्रेट किया है मैं जो भी जाओ वो सारी चीज़े तुमसे करवा सकता हो रूबी को ये पढ़कर शौक लगा वो उसे कहती है कि अगर तुम सोचते हो कि मुझसे तुम कुछ भी करवा सकते हो तुम्हारे लाइफ लोनली और बहुत ही घटिया बन जाएगी केविन इसे हर्ट हो क्या और और भी लिखने लग क्या उसे डांस करवाता है समीन पर गिरा देता है उसने उसे हर्ट कर दिया उसने अभी अभी जो भी क्या हो और फिर भी रूबी से बहुत प्यार करता था उसे बहुत बुरा लगा वो डिसाइड करता है कि रूबी को हमेशा के लिए फ्री कर देगा उसने लिखा कि रूबी जब घर छोड़कर चली के उसके बात से केविन उसे कंट्रोल नहीं कर सकता था इस स्क्रिप्ट उसने रूबी के पास रख दिये इसके उपर उसने I love you भी लिखा अगली सुबा जब वो उठा तो डूर के पास स्क्रिप्ट पड़ी होई थी और रूबी वहाँ से चली गई थी केविन का हार्ट ब्रेक हो गया वही पर नीचे गेर कर रोने लग जाता है बहुत टाइम तक वो वैसे ही था जब उसका ब्रेदर उसे देखने के लिए आया तो उसे हो सहारा देता है अब थोड़े दिन बीद गए थे उसके ब्रेदर ने उसे कहा तुम्हें तुम्हारे साथ जूबी हुआ इसके बारे में लिखना चाहिए केविन कहता है कि लोगों को यह सब रियल नहीं लगेगा तो प्रेदर ने कहा कि इसे फिक्षन की तरह लिखना केविन को यह आइड़ा अच्छा लगा और उसने इसमें एक बूग बना दी पब्लीश होने के बाद यह बूग सक्सेस्फुल हो गए उसके डॉक्टर भी उस पर प्राउड थे डॉक्टर कहते हैं कि तुम्हें लगता है कि रूबी सर्शुष में तुम्हारे साथ थी केविन ने कहा कि मुझे कोई भी फरक नहीं पड़ता वो शायद थी शायद नहीं भी थी वो जैसे भी थी वो उसे एकसेप्ट करता है इसी तरीके से अपनी गर्फरेंड को एकसेप्ट करना उसके लिए हाड़ था पर इस बुक को लेखने के बाद उसने इस सब चीज़े रियलाइस किये उसने रूबी को एकसेप्ट किया है एक दिन केविन अब उस रूबी की तरह दिखने वाली एक लड़की दिखे उसे कहती है शायद मुझे लगता है कि मैं तुम्हें जानती हूँ वो लड़की केविन की बुक पढ़ रही थी तो उसने अपनी पिक्चर उसे बुक की पीछे दिखाई उस लड़की को लगता है कि शायद इसी वज़े से उसे जानती है पर एक्च्वल में रूबी थी उस दिन घर से जाने के बाद रूबीन केविन के बारे में भूल गई थी ये बाद सिर्फ केविन जानता है अपनी सारी गलतियों को केविन ने अब रियलाइस किया है इस रिलेशन्शिप के लिए अब वो रेडी था ये दोनों अब फिर से बात करने लग गए शायद इनकी लव स्टोरी की एक बहुत ही ब्यूटिफुल से स्टार्टिंग हो कि इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है ये मूवी हमें पता कर जाती है कि प्यावर में हम सेल्फिश नहीं हो सकते है हमारा बाडनर हम से क्या चाहता है इसका भी हमें खयाल रगना चाहिए इसी के साथ आज का वीडिए हम खतम करते है अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आधर है तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमुई के साथ तब तक लिए थांक्यो और आप अपने आपका ख्याल रखिया